दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे अपने YouTube channel chemicaltechnical में। दोस्तों, हमने पिछले लेक्चर्स में आपको सिलेबस बताया था, आपको full detail chapter wise syllabus बताया था। अगर आपने उस लेक्चर्स को नहीं देखा है तो आप उस लेक्चर्स को जाकर पहले देख लीजिएगा। तो आज के लेक्चर्स में हम बात करने वाले हैं जो कि mosh है। Mosh में आपको बात करने वाले हैं इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन आपका जो कि Chemical प्रोसेसिंग होता है, उसमें इंडस्ट्री जिसमें Chemical प्रोसेसिंग होता है उसमें क्या सावधानियाँ होती हैं, क्या प्रोसेसिंग चलता है और Chemical इंजीनियरिंग, Chemical इंजीनियर का क्या रोल है, तो इसमें आपको बताने वाले हैं। ये बेसिक सा लेक्चर है, इसको बोरिंग ना समझते हुए हम आज के साथ इस लेक्चर को आपके, आपके साथ शेयर कर रहे हैं। तो देखिएगा, केमिकल इंजीनियरिंग एक ऐसा इंडस्ट्रियल प्रोसेस है जिसमें रॉ मटेरियल को लाभदायक प्रोडक्ट में बदला जाता है। रॉ मटेरियल जानते हो, कच्चा माल जो भी कैसा भी है जो उपयोग में नहीं आता है उसको क्या करते हैं, केमिकल इंडस्ट्रीज़ के द्वारा, केमिकल इंजीनियरिंग एक ऐसा प्रोसेस के द्वारा, केमिकल प्रोसेस के द्वारा हम रॉ मटेरियल को क्या करते हैं, लाभदायक प्रोडक्ट में बदलते हैं। ये प्रोसेसिंग होगा केमिकल इंजीनियरिंग का, ठीक है। फिर उसके आगे केमिकल इंजीनियरिंग डिजाइन का डेवलपमेंट करता है, ठीक है। डिजाइन, डिजाइन का डेवलपमेंट, इंस्ट्रूमेंट का प्रयोग तथा पूरे प्रोसेस का डेवलप करता है, ठीक है। कौन? केमिकल इंजीनियर, ठीक है। एवं उचित रॉ मटेरियल का चयन करता है। उचित का मतलब होता है जो भी आवश्यक रॉ मटेरियल होते हैं वो अपना, उन्हीं मटेरियल को चयन करेगा जो प्रोसेसिंग में उपयोग होने वाले हैं, ठीक है। फिर आता है आपका एक केमिकल इंजीनियर को पूरे प्लांट को सुरक्षिता, सुरक्षा एवं दक्षता से चलाना चाहिए, ठीक है। कैसे? कोई भी सावधान, कोई भी सावधानी का प्रयोग, प्रयोग छोड़ना नहीं चाहिए, सभी सावधानियों का प्रयोग करना चाहिए, ठीक है। अगर सावधानी हटी तो दुर्घटना घटी, ये है केमिकल इंजीनियरिंग लाइफ, ठीक है। तो फिर उसके बाद बात करते हैं हम कस्टमर की आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए क्या करना चाहिए, प्रोडक्ट को तैयार करना चाहिए। जैसे हमारा ऑर्डर आता है कि ये माल चाहिए तो केमिकल इंजीनियर क्या करेगा, इस माल की प्रो कस्टमर के हिसाब से उसको जल्द से बनाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद बात करते हैं हम केमिकल इंजीनियर साइंस भी है, मतलब केमिकल इंजीनियर क्या है, हमारी साइंस भी है और आर्ट भी है, आर्ट भी है, ड्राइंग भी है, ठीक है। यदि साइंस केमिकल इंजीनियरिंग की किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने में मदद करता है, कौन? साइंस केमिकल इंजीनियरिंग की किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने में मदद करता है तो किस, किस क्या कहते हैं उसको, केमिकल इंजीनियरिंग साइंस द्वारा किए गए समाधान से संतुष्ट नहीं है, ठीक है। उसे एक्सपेरिमेंट एंड जजमेंट का प्रयोग करना चाहिए, ठीक है। उसे क्या करना चाहिए, एक्सपेरिमेंट का प्रयोग करना चाहिए, वो जजमेंट के द्वारा, ठीक है।
साइंस अगर Chemical इंजीनियरिंग मदद प्रॉब्लम को सॉल्व कर रही है तो ये मत समझना कि मतलब Chemical इंजीनियरिंग एक समाधान संतुष्ट एक हमारी ये साइंस कर सकती है, नहीं। आपको एक्सपेरिमेंट एंड जजमेंट की ज़रूरत होती है, प्रयोग करना चाहिए, ठीक है, यही है केमिकल। फिर उसके बाद आते हैं आगे, आधुनिक प्रक्रमों की जटिलता तथा भिन्नताओं के कारण केमिकल के सब्जेक्ट, Chemical इंजीनियर के सब्जेक्ट को एक शीर्षक के अंतर्गत समाहित करना सुविधाजनक नहीं है। इसी Chemical इंजीनियर, Chemical इंजीनियरिंग को विभिन्न भागों में बांट दिया जाता है। इन विभिन्न को यूनिट ऑपरेशन के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों इसमें क्या कह रहा है कि जो कि Chemical इंजीनियरिंग है, आपकी प्रोसेसिंग है, वो क्या है आपकी यूनिट ऑपरेशन के नाम से जानी जाती है। अब देख दो इसका जो मोस्ट सब्जेक्ट बना है ये क्यों बना है। ये मोस्ट सब्जेक्ट आपको जो भी आगे आने वाले सब्जेक्ट, जो भी आगे सेमेस्टर में जो भी आपके सेमेस्टर शेष आगे बचे हुए हैं उनमें पढ़ोगे तो mosh का बहुत ही ज़्यादा उनमें क्या है, रोल है, ठीक है। तो क्या इस, इसको अच्छे से तैयार करिए। इसमें एक एक प्रोसेसिंग का पार्ट दिया हुआ है, उसके बारे में डिटेल से पढ़ाया जाएगा इसमें। तो उसमें क्या होगा, वहाँ पर तुमको आपको पूरी प्रोसेसिंग देके, जैसे N H two C O, N H two क्या है आपकी यूरिया है, यूरिया को कैसे बनाते हैं, किस प्रोसेसिंग से बनाते हैं, उसका डायग्राम फ्लो शीट होगा। तो फ्लो शीट में जो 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 आपके प्रयोग किए जा रहे हैं, जो जो आपकी यूनिट ऑपरेशन प्रोसेसिंग प्रयोग की जा रही है एक एक भाग, तो इसमें क्या करोगे, इस mosh में एक एक भाग को पढ़ोगे, एक एक भाग के बारे में पढ़ोगे तो इसमें जानकारी प्राप्त कर लोगे, तो आपको आगे वाले सब्जेक्ट, आने वाले जो भी सब्जेक्ट होंगे उनमें आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो आपके नेक्स्ट लेक्चर्स में लेके आ रहा हूँ वो यूनिट ऑपरेशन का लेके आऊँगा, तो उस लेक्चर्स को देखना ना भूलें। हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को एक सपोर्ट दें और सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। अगर सब्सक्राइब कर लिया है तो अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। बस छोटा सा इतना सा काम करें, हम आपको पूरा डिटेल से सिलेबस बताएंगे, पढ़ाएंगे, तो टेंशन लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। आपको ये नोट्स भी provide कराया जा रहा है हमारे WhatsApp group पर, ठीक है। पहले वीडियो देखिए, वीडियो में समझिए, फिर नोट्स बनाइए, ठीक है। तो नोट्स साथ ही साथ बनाते चलिएगा, जो कि एग्जाम के टाइम आपको कोई भी प्रॉब्लम ना आए। Thank you for my watching video.